हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि बहुत सारे जो स्टूडेंट हैं उनका जो scholarship है जब वो भरते हैं तो उनके scholarship में क्या दिखाने लगता है कि Rejected by Bank. उनका जो scholarship होता है वो Bank से ही क्या होता है, रिजेक्ट हो जाता है और उनको जो है scholarship नहीं मिलती है। तो वो जो है इस समस्या से कैसे समाधान पा सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं बस यही बात करूंगा कि उनका जो है ये जो Bank से रिजेक्ट हो गया है उसका कारण क्या है और वो जो है इसको सही कैसे करा सकते हैं। देखो, जब वो Bank से रिजेक्ट हो जाता है तो वो जो है दोबारा से सही नहीं हो सकता, लेकिन जो है जब अगली बार फिर से रिन्यूअल करें तो जो है ये जो है Bank से रिजेक्टेड ना दिखाए, आपकी scholarship जो है पूरी तरीके से वेरीफाई हो जाए और आपके खाते में आ जाए, ये जो है ज़रूर हो सकता है, ठीक है। जब आपका Bank से रिजेक्ट हो जाता है वो एकदम जो है लास्ट मोमेंट में होता है, जब फाइनल सबमिट वो लोग कर रहे होते हैं, एकदम लास्ट डेट होता है, जब दो चार द, दो चार दस दिन बाद जो है सारे लोगों की scholarship आती है, उस टाइम जो है ये रिजेक्शन किया जाता है, समझ रहे हैं। तो जो है इस वीडियो में मैं बस बात करने वाला हूँ कि जो है अब तो जब ये रिजेक्ट हो गया है तो वो जो है सही नहीं हो सकता। अब आप जो है अब जो है आप मतलब वीडियो को देख सकते हैं ताकि जो है अगली बार वो रिजेक्ट ना हो और सब कुछ सही हो और आपका जो है scholarship वेरीफाई हो जाए। तो यहाँ पे जो है मैं आपको एक चीज़ दिखा रहा हूँ, यहाँ पे जो है ये नोटिस दी गई है, ये यूपी scholarship जो, जो वेबसाइट है उसी पे जो है यहाँ पे अपलोड की गई है। तो आपका जो scholarship रिजेक्ट हो जाता है उसका कारण क्या होता है, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है कि वर्ष 2021-22 से सभी नवीन छात्रों को अपने आवेदन पत्र में आधार नंबर, जो भी आप आधार नंबर डालेंगे, Bank खाते से लिंकिंग एवं NPCI से क्या होना चाहिए, सीडिंग के साथ। तो आधार नंबर तो सबका एक ही रहता है, तो जो भी आप आधार नंबर भर रहे हैं, आपका जो आधार नंबर जो है वो Bank खाते से लिंक होना चाहिए और NPCI से सीडिंग होना चाहिए। तथा नवीनीकरण के छात्रों को जो भी जो रिन्यूअल कर रहे हैं छात्र, उनका जो नाम वो जो है विश्वविद्यालय का पंजीकरण संख्या और बोर्ड का पंजीयन क्रमांक जैसा लागू हो, मतलब जो भी भरा जा रहा हो ये यूनिवर्सिटी आपको बता देती है, तो रिन्यूअल वालों को कोई दिक्कत नहीं होता है। सभी संस्था अपने यहाँ अध्ययनरत छात्रों को आधार नंबर जो कि Bank खाते में सीडेड हो अनिवार्य रूप से बनवाकर भरवाना सुनिश्चित करें। तो ये जो है आपका जो आधार नंबर है वो जो है आपके Bank खाते से लिंक हो और NPI से सीडेड हो, ये जो है जानकारी कौन देगा आपको? ये जानकारी आपको जो है आप जिस भी कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं वहाँ के लोग जो है आपको जानकारी देंगे, वो बताएंगे। लेकिन ऐसा कहाँ होता है, ये इतने हरामी होते हैं कि एक नोटिस भी नहीं लगाते कि हाँ लड़के जो नए लड़के हैं, जो नए फ्रेशर लड़के scholarship भरते हैं उनको तो कुछ पता ही नहीं रहता क्या करना है कैसे करना है। तो वहाँ पे एक नोटिस लगी रहती, तो वो जो है देख के वही Bank अकाउंट भरते। देखो क्या होता है कि जो नए लड़के होते हैं और ये जो Bank से रिजेक्ट हो जाता है, response pending by PFMS दिखाने लगता है, ये उन्हीं लोगों को दिखाता है जिनका जो Bank अकाउंट है वो एक से ज़्यादा रहता है। जिनका सिंगल Bank अकाउंट रहता है उनको दिक्कत नहीं होती है, उनका जो है आधार से लिंक हो जाता है, लेकिन जिनका Bank अकाउंट दो से ज़्यादा रहते हैं उनको जो है दिक्कत होने लगती है। तो ये बताने का काम है जो संस्था है, जो यूनिवर्सिटी है, वहाँ के लोगों का बताने का काम है। वो एक नोटिस लगा दें कि हाँ सभी लड़के जान जाए, लेकिन जो है नए लड़के हैं उनको पता नहीं चल पाता और वो अपना कोई सा भी Bank अकाउंट डाल देते हैं scholarship में, उसको भर देते हैं और वो जो है सारे लड़कों का जो है Bank verify हो जाता है, फॉरवर्ड होने लगता है, डिस्ट्रिक्ट से भी वेरीफाई हो जाता है। जो कि लेकिन जो नए लड़के अपना Bank अकाउंट डाले रहते हैं उनका जो Bank अकाउंट होता है जो scholarship में भरते हैं वो जो है आधार से लिंक नहीं होता है। जब वो आधार से लिंक नहीं होता है इसी वजह से response pending by PFMS दिखाता रहता है, समझ रहे हैं। और आधार से लिंक न होने की वजह से जो भी आपने Bank अकाउंट scholarship में डाला होता है वो आधार से लिंक न होने के वजह से ही response pending by PFMS दिखाता है और आपका जो डेटा है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी नहीं पहुंच पाता है। ऐसा होता है जब आपका Bank अकाउंट आधार से लिंक होगा तभी आपका डाटा जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे पहुंचेगा और तभी वहां से District Scholarship Committee के द्वारा जो है आपका scholarship जो है वेरीफाई होगा। ये चीज़ जो है आप ध्यान में रखें। तो आपका जो है Bank अकाउंट जो भी आपने scholarship में भरा होता है वो आधार से लिंक नहीं होता है और response pending by PFMS दिखाता रहता है, तो वो आपका जो scholarship है वहीं पे अटका का अटका ही रहता है, उससे आगे नहीं बढ़ता, डिस्ट्रिक्ट पे जा ही नहीं पाता, समझ रहे हैं। ये जो है दिक्कत होती है, ठीक। फिर यहाँ पे क्या लिखा गया है, यह भी ध्यान रखें कि छात्र अपने आवेदन पत्र में भरी प्रविष्टियाँ तथा आधार कार्ड में अंकित एक जैसी ही हो। मतलब जो भी आप जो है scholarship में भरें और आपका जो भी आधार कार्ड में डिटेल हो वो जो है एक समान ही हो, ये भी जो है आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और यहाँ पे जो है एक पॉइंट और जो है दिया गया है, इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। Bank खाते के संबंध में सभी छात्रों को संस्था द्वारा यह अवगत करा दिया जाए कि छात्रवृत्ति आवेदन पत्र में आधार से लिंक सीडेड खाता Bank के नियमों के Bank नियमों के अनुसार केवाईसी पूर्ण स्वयं आधार सीडेड खाता Bank खाते में लिंकिंग एवं NPCI से सीडेड हो। देखो यहाँ पे जो है, यहाँ पे भी कहा गया है कि ये जो है जो भी शिक्षण संस्थान है, कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, ये उसका काम है कि वो जो है स्टूडेंट को बता दें कि आप जो भी scholarship में अपना Bank अकाउंट डाल रहे हैं वो आधार से लिंक हो, आधार से सीडेड हो और आपका जो Bank का जो केवाईसी है वो जो है पूरा का पूरा हो Bank नियमों के अनुसार, जैसे वो लोग केवाईसी करते हैं। ये जो है यूनिवर्सिटी का काम होता है नए लड़कों को बताना, कि नए लड़कों को पता नहीं रहता। छात्र के खाते में जो भी आपका अभी आपने scholarship में भरा है उसमें जो है ट्रांजैक्शन हो रहा हो समय समय पर, ऐसा नहीं हो कि जो है छः सात महीने से वैसे पड़ा हो, आपने कोई ट्रांजैक्शन किया ही नहीं हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। और ये भी ना होना चाहिए कि आपकी जो बैंक है उसमें कोई लिमिट लगी हो डिपॉजिट की। देखो, जो बीटेक के लड़के होते हैं या और कोई कोई भी कोर्स कर रहे होते हैं जिनकी scholarship अगर पचास हज़ार से ज़्यादा आएगी, अगर आपके खाते की लिमिट होगी कि आप पचास हज़ार ही डिपॉजिट कर सकते हैं, तो पचास हज़ार से ज़्यादा पैसा आएगा तो वो जो है आपके खाते में नहीं आएगा, वो जो है वापस चला जाएगा। तो ये भी ध्यान में रखें कि आपका जो है जो डिपॉजिट की सीमा है वो जो है जितना आपकी scholarship आनी हो उससे ज़्यादा ही हो, कम ना हो। तो ये सारा कुछ जो है आपको कौन बताएगा, तो ये सारा कुछ बताने का जो जिम्मा होता है वो स्कॉलर कॉलेज और यूनिवर्सिटी का होता है, लेकिन वो सब कहाँ करते हैं, ठीक है, वो नहीं करते हैं। एक नोटिस लगाना चाहिए इस कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, जहाँ पे भी छात्रवृत्ति का डिपार्टमेंट होता है वहाँ के बाहर कि छात्रों को ये ये चीज़ करना चाहिए, ठीक। तो यहाँ पे जो है दो चीज़ें, दो पॉइंट यहाँ पे हमने डिस्कस करे, इसी वजह से जो है आपका scholarship जो है क्या होता है, रिजेक्ट हो जाता है। तो देखो आपको करना क्या है, सबसे पहले कि आपका जो scholarship इस बार रिजेक्ट हो गया है तो वो जो है अब सही नहीं हो सकता, ठीक है, लेकिन अगली बार भी क्या हो कि रिजेक्ट ना हो, इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको चेक करना है कि आपका कौन सा जो है बैंक जो है NPCI से क्या है कनेक्टेड है, NPCI, NPCI से कनेक्टेड है या आधार मैपिंग है, ठीक है, या आधार से लिंक है। जब आपका जो है बैंक अकाउंट आधार से लिंक होता है तो वो ऑटोमेटिक ही NPCI से कनेक्ट हो जाता है। तो इसको कैसे आप चेक करोगे, इसके लिए मैं जो है अपना एक वीडियो जो है वीडियो का जो है लिंक यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जो है वहाँ से जाके देख सकते हो, ठीक है। वहाँ से जाके आप जो है देख लोगे कि आपका जो है कौन सा बैंक अकाउंट वहाँ पे लिंक है, ठीक। और जब अब आप अगली बार जो है scholarship रिन्यूअल करोगे, भरोगे, या जो फ्रेश फ्रेशर लोग देख रहे हैं जिनको भी एडमिशन कहीं लेना है या scholarship भरना है, तो वो जो है वही बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे जो जो है वहाँ पे दिखा रहा होगा NPCI से लिंक है, ठीक है ना, NPCI से कनेक्टेड है। वहाँ पे दिखाएगा, क्या दिखाएगा, एक्टिव दिखाएगा और डेट भी दिखाएगा कौन सा डेट से एक्टिव है और कौन सा बैंक जो है आपका लिंक है। तो आप जो है वही खाते को scholarship में डालें, ठीक। और दूसरी चीज़ ये बात करते हैं कि जो भी स्टूडेंट हैं उनका जो है response pending by PFMS दिखाता है, वो जो है scholarship भर दिए रहते हैं, भरने के बाद भी जो है response pending by PFMS दिखाता रहता है। और जब वो response pending by P F F P F M S दिखाता रहता है तो डिस्ट्रिक्ट लेवल से भी पेंडिंग रहता है और आपका कुछ एरर होता है, कुछ गलत होता है तो वो भी जो है वैसे के वैसा ही रहता है, जबकि आपने सब कुछ सही करके अपने कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में दे दिया होता है फिर भी तो response pending by PFMS दिखाता रहता है। तो सबसे पहले आपको चेक करना है कि आपका कौन सा जो है बैंक अकाउंट आधार से लिंक है। यहाँ पे मैंने तरीका बता दिया है, मतलब लिंक दे दिया है, आप वहाँ से देख लेंगे या जान रहे होंगे। उसको चेक करने के बाद से सबसे पहले आप उसी बैंक अकाउंट के ब्रांच में जाएंगे और वहाँ पे जो है आधार डी सीडिंग करवा देंगे। डी सीडिंग का मतलब है कि आप जो है उस बैंक खाते से अपने आधार को अनलिंक करवा देंगे, हटा देंगे, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है कि यहाँ पे scholarship में जो भी आपने क्या डाला है, बैंक अकाउंट डाला है, उस बैंक अकाउंट वाले ब्रांच में जाना है और वहाँ पे जो है आपको जाके Adharseeding करवाना है। आप वहाँ पे जाके आप बोलेंगे कि मुझे Adharseeding करना है, आधार मैपिंग करना है या खाते को जो है आधार से लिंक करना है, तो वो जो है एक ई के वाई सी जनरेट कर, करेंगे और वहाँ पे जो है आपकी खाते को जो है आधार से लिंक कर देंगे। तो जिस दिन वो आधार से लिंक करेंगे उसी दिन या उस दिन के एक दो दिन बाद ही क्या होगा कि आपका जो scholarship है वो जो डिस्ट्रिक्ट लेवल से पेंडिंग था वो जो है क्या हो जाएगा, वेरीफाई हो जाएगा। और जो आपका जो भी एरर दिखा रहा था, जो आपने सब कुछ करेक्शन करके scholarship जमा कर दिया था संस्था में, वो सारा कुछ भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। फिर एक दो दिन बाद क्या होगा कि आपका जो response pending by PFMS दिखा रहा था वो भी क्या हो जाएगा, पूरी तरीके से सही हो जाएगा, आपकी scholarship जो है आ जाएगी। तो आप जो है इन सारी बातों का ध्यान रखें और इन सारी बातों को ध्यान रख के जो है आप अपनी scholarship को जो है वेरीफाई कर सकते हैं। लेकिन जिनका जो है रिजेक्ट हो जाता है वो जो है एकदम समझिए, जिनका भी रिजेक्ट होता है, जिनका भी scholarship रिजेक्ट होता है वो एकदम लास्ट मोमेंट में होता है। जैसे कि इस बार जो रिजेक्ट हुआ है वो 20 मार्च को हुआ है, समझिए 20 मार्च को एकदम लास्ट डेट होती है। जो डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर ऑफिसर होते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, उनके हाथ में होता है। 20 मार्च तक जो है उनके पास जो है क्या होता है, एक्सेस रहता है। जो भी scholarship लड़कों की रहती है उसको वेरीफाई करने का एक्सेस जो है उनको 20 मार्च तक था। इस बार 2022 की बात कर रहे हैं, इस बार जो है 20 मार्च तक था। तो 20 मार्च से पहले पहले जो भी स्टूडेंट वहाँ पे जिनका पेंडिंग दिखा रहा था डिस्ट्रिक्ट से, केवल डिस्ट्रिक्ट से पेंडिंग था, वो लोग पहुँचे, या जिनका भी करे कोई कोई भी एरर दिखा रहा था जबकि उनका सब कुछ सही भरा हुआ था फिर भी एरर दिखा रहा था, जो भी 20 मार्च से पहले पहले तक पहुँचे उनका जो है सही हो गया, और जो लोग नहीं पहुंच पाए वो उनका जो है क्या हो गया, रिजेक्ट हो गया, ठीक है। तो मुझे आशा है कि मैंने जो है सारी जानकारी दे दी है। अगर फिर भी कुछ बचता है तो जो है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और ऐसे ही कई सारे वीडियो यहाँ पे मेरे चैनल पे पड़े हुए हैं जो कि एकदम मतलब सही जानकारी है। मैंने सब कुछ जो है मेरा मेरे पे सब कुछ बीती हुई है, इस वजह से मैं भी ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि जो है आगे किसी को दिक्कत ना हो, ठीक है। तो फिर मिलते हैं हम किसी और वीडियो में।